Hello everyone, I hope सब लोग अच्छे होंगे। सो, आज का जो ये सेशन रहने वाला है सभी सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए रहेगा, क्योंकि आज के इस सेशन में जो अभी सीबीटी टू का एग्जाम हुआ है SSC JE का, हम लोग उस एग्जाम के एनालिसिस पर आपके किन सब्जेक्ट्स का कितना वेटेज रहा है इसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें, जो आपका सीबीटी टू का एग्जाम हुआ है इसमें इस जितना न्यूमेरिकल एक्सपेक्ट किया जा रहा था उसके कंपेरिजन में कम प्रोपोर्शन ही न्यूमेरिकल का रहा। ज़्यादातर जो क्वेश्चन थे हमारे वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे गए, जिसमें मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चन थे, एजर्शन रीजन क्वेश्चन थे और चार स्टेटमेंट दे रखी थी, उनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है या इनकरेक्ट इस तरीके से पूछा हुआ था। तो उस तरीके के क्वेश्चन का रेशो ज्यादा रहा। अगर आप रेशो की बात करेंगे तो हमारा 75% क्वेश्चन थे जो थ्योरेटिकल या हम बोल सकते हैं कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन थे। इसके अलावा जो आपके 25% क्वेश्चन थे सिर्फ यही हमारे न्यूमेरिकल बेस्ड थे। ठीक है, अब यहाँ पर बात की जाए अब हमारे वेटेज की, तो यहाँ पर देखिएगा जो अभी सीबीटी टू के एग्जाम में सर्वेइंग सब्जेक्ट था, तो सर्वेइंग सब्जेक्ट के आपके आठ क्वेश्चन आपको देखने को मिले। इन आठ क्वेश्चन में आपको एक से दो न्यूमेरिकल जो है वो भी देखने के लिए मिले और न्यूमेरिकल कुछ फॉर्मूला बेस्ड थे, कुछ इस तरीके से थे जिसमें एक अच्छा कॉन्सेप्ट लगना था और वो थोड़े से टाइम टेकिंग भी थे। यहीं पर अगर हम लोग बात कर ले building material and concrete technology, तो building material and concrete technology वैसे भी इसका वेटेज सीबीटी वन में भी ज्यादा रहता है और सीबीटी टू में भी ज्यादा देखने को मिला। यहीं पर हाइड्रोलिक्स एंड हाइड्रोलिक मशीन, जिसमें आपका fluid mechanics and open channel flow, अगर दोनों को मिलाकर क्वेश्चन देखें तो नाइन क्वेश्चन आपके एफएम के थे और एक क्वेश्चन हमारा फ्लूइड मैकेनिक्स से पूछा गया था। इरिगेशन एंड हाइड्रोलॉजी का वेटेज बहुत ज्यादा रहा। इरिगेशन और हाइड्रोलॉजी के भी कुछ बेसिक न्यूमेरिकल्स यहाँ पर देखने को मिले और आपके ट्वेल्व मार्क्स का वेटेज इरिगेशन हाइड्रोलॉजी का रहा। सॉइल मैकेनिक्स की बात करें, अब सीबीटी वन में भी हमारा सॉइल मैकेनिक्स का वेटेज ऑलरेडी बढ़ गया है, तो सीबीटी टू में भी आप देख रहे हैं इसका वेटेज हमें ज्यादा देखने को मिला, यानी कि दस नंबर का सॉइल मैकेनिक्स, टेन मार्क्स नहीं सॉरी टेन क्वेश्चन सॉइल मैकेनिक्स। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो लोग भी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ये जो सीबीटी टू का एग्जाम हुआ था इसमें आठ क्वेश्चंस का मतलब है एट मल्टीप्लाई बाय थ्री यानी कि ट्वेंटी फोर मार्क्स। एक क्वेश्चन जो है हमारा वो थ्री मार्क्स यहाँ पर तीन मार्क्स का था। ठीक है, तो टेन मार्क्स का जो आपके टेन क्वेश्चंस हैं वो हमारे आरसीसी के सब्जेक्ट से पूछे गए। एस्टिमेशन, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन, तो इसका वेटेज भी अब बढ़ गया है। सीबीटी वन में भी इसका वेटेज जो है वो थोड़ा सा ज्यादा है अगर हम देखें, और सिलेबस में लिमिटेड चीजों के साथ। और हाँ, यहाँ पर यह भी बात कर दूं कि आपका एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग का जो सब्जेक्ट है उसका न्यूमेरिकल पोर्शन भी हमें सीबीटी टू में देखने को मिला। ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में अगर मैं हाईवे प्लस रेलवे दोनों को एक साथ मिला दूं तो आपको आठ क्वेश्चन यहां पर देखने को मिले और इसमें हाईवे मटेरियल्स के जो टेस्ट हैं, जैसे बिटुमिन पर जो टेस्ट किए जाते हैं, कटबैक बिटुमिन क्या होता है, उससे रिलेटेड थोड़े सवाल जो है यहाँ ज़्यादा पूछे गए थे। न्यूमेरिकल पर उतना फोकस नहीं किया गया, एपरेटस की फोटो लगा रखी थी और उससे टेस्ट के साथ आपको मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे। यहाँ पर एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग की बात करते हैं। एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग के आपको यहाँ पर छह क्वेश्चन देखने को मिले इस बार, और स्टील डिजाइन और theory of structure. Steel design के टोटल पांच क्वेश्चन थे। थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर में अगर मैं बात करूं तो हमारे सारे क्वेश्चन स्ट्रक्चर एनालिसिस से कोई सवाल नहीं आया था और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के भी टोटल फाइव क्वेश्चंस थे। तो ये पूरा एनालिसिस था हमारा सीबीटी टू के एग्जाम का, और यहाँ से आपको आइडिया लग रहा है कि जो सब्जेक्ट्स आपके सीबीटी वन एग्जाम में ज़्यादा वेटेज रखते हैं उनका वेटेज सीबीटी टू में भी हमें ज़्यादा देखने को मिला। जैसे सर्वेइंग हो गया, बिल्डिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन हो गया आपका, इसी के साथ साथ सॉइल मैकेनिक्स, इरिगेशन हाइड्रोलॉजी, इनका वेटेज सीबीटी वन में भी ज़्यादा रहता है और सीबीटी टू में भी इनका वेटेज ज़्यादा रहा। और आपको साफ साफ मेंशन कर दिया, जो लोग सीबीटी वन के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं, अगर आप कॉन्सेप्चुअली अच्छे से तैयार हो, आपने किसी सब्जेक्ट को बिल्कुल बेसिक लेवल से पढ़ा है, तो सीबीटी टू आपके लिए कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि ये इतना अलग नहीं था। ऐसा नहीं कह सकते सीबीटी वन का एग्जाम अलग है और सीबीटी टू देखिए तो एकदम डिफरेंट है, नहीं, दोनों में आप अगर क्वेश्चन देखेंगे तो क्वेश्चन सिमिलर थे, लेकिन सीबीटी टू में कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन इस तरीके से पूछे गए थे कि आपको थोड़ा उसके बारे में सोचना पड़ता, और जल्दबाजी में जिसने वो सवाल किए हो सकता है उनके वो क्वेश्चन थोड़े गलत हो गए कि जल्दबाजी में देखा और ऑप्शन मार्क कर दिया। तो कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चन भी मतलब सीबीटी टू में देखने को मिले हैं। आप ये मान सकते हो कि टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस में से दस से पंद्रह क्वेश्चन ऐसे थे जिनका लेवल अच्छा था, जिसमें आपको थोड़ा सा ज्यादा सोचना पड़ता, तब आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते। और कुछ बिल्कुल बेसिक थे, फॉर्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल्स भी पूछे गए थे। और पूरा SSC JE का सीबीटी टू का ऑलरेडी जो हमारा पेपर हुआ है उसका एनालिसिस और उसका कंप्लीट सॉल्यूशन पर engineers wallah चैनल पर ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है। अगर आपको कोई और क्वेरी है, कोई और डाउट है तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। होपफुली आज की इस वीडियो में आपको आइडिया लग गया होगा कि कौन से सब्जेक्ट्स हैं जिनको पहले अच्छे से टारगेट करना है, जिन पर आपको फोकस्ड रहना है, चाहे वो सीबीटी वन हो चाहे वो सीबीटी टू हो, तो दोनों में हाईएस्ट वेटेज वाले सब्जेक्ट्स को जल्दी मतलब जब तैयारी स्टार्ट करो तो इनसे तैयारी शुरू करना, इनके क्वेश्चन ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस करना। मिलते हैं किसी अलग वीडियो में, तब तक के लिए thank you everyone and all the very best आप सभी को आपकी एग्जाम की तैयारी के लिए।